हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ gehun ke aate se बने बहुत ही चटपटे और कुरकुरे snacks की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और इसे हमने गेहूं के आटे से बनाया है, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा हेल्थी भी है। चलिए तो फटाफट से इस मज़ेदार से कुरकुरे snacks को बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा लेंगे। नॉर्मल आटा है जिससे हम चपाती बनाते हैं, और वन थर्ड कप इसमें हम मैदा डालेंगे। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनेगा। और अब इसमें आधी चम्मच अजवाइन हाथों से रगड़कर इसको हम डाल देते हैं। इससे नाश्ते में टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा और डाइजेशन में भी हेल्प करती है। थोड़ा सा ना इसमें नमक डालेंगे और दो चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। सरसों का तेल छोड़कर कोई भी ऑयल आप इसमें डाल सकते हैं। बस अब सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो ये लीजिए, सारी चीज़ें अच्छे से हमने मिक्स करनी है। अब इसका हम डो तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम डो लगाएंगे। तो जैसा रोटी के लिए हम डो लगाते हैं, बिल्कुल वैसा ही डो हम इस नाश्ते के लिए भी लगाएंगे। तो ये देखिए, डो बनकर हमारा तैयार हो गया और इसे हमने रोटी जितना सख्त ही रखा है। तो अच्छे से इसे एक से दो मिनट के लिए मसल कर हम चिकना कर लेंगे। तो ये लीजिए, डो बनकर हमारा तैयार हो गया। तो ये देखिए, थोड़ा सा ये सख्त ही है। तो अब इसको 10 मिनट के लिए ढककर हम रख देते हैं और तब तक हम एक आलू की चटपटी सी स्टफिंग बनाएंगे। तो मीडियम साइज़ के चार उबले हुए हमने आलू लिए हैं। आलूओं को छीलकर हमने ठंडा कर लिया है। ठंडे आलू ही आप इस नाश्ते में यूज़ करिएगा। तो चारों आलूओं को हम ग्रेट कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे मैश भी कर सकते हैं, पर ग्रेट करने से इसमें कोई भी पीस नहीं रहेंगे। तो इसी तरह से चारों आलू हमने ग्रेट कर लिए हैं। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच इसमें हम गरम मसाला डालेंगे और खटास के लिए एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, साथ में कलर के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं और ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और एक ही छोटी चम्मच हमने नमक डाल दिया है। तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। और बाइंडिंग के लिए यहाँ पर हम तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से आलू में जो भी मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा और जब हम नाश्ते को फ्राई करेंगे तो ये आलू बिखरेगा नहीं। तो कॉर्नफ्लोर को आलू में अच्छे से मिक्स करते हुए इसका हम एक डो तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, आलू के सारे मॉइस्चर को कॉर्नफ्लोर ने सोख कर लिया है और ये बिल्कुल डो की तरह से बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब फटाफट से नाश्ता बनाएंगे। तो आटे को रखे भी दस मिनट हो गए हैं।
एक बार और इसे मसल कर चिकना कर लेते हैं। अब इसकी हम दो पार्ट कर लेते हैं, ये देखिए, और इसकी बड़ी बड़ी सी दो लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, इसी तरह से दूसरी लोई को भी हम बनाकर तैयार कर लेंगे और अब इसे हम बेलेंगे। तो इसे हम किचन के स्लैब पर ही बेल रहे हैं। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और जैसे हम रोटी बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसको भी हम बेल लेंगे, पर रोटी से इसको थोड़ा सा हम पतला ही रखेंगे। तो बेलन सब तरफ आप बराबर चलाइएगा, जिससे ये बिल्कुल बराबर सब तरफ से पतली ही मिले। तो ये देखिए, एक बड़ी सी रोटी बनाकर हमने तैयार कर ली और इसी तरह से दूसरी रोटी भी हम बना लेंगे। तो दोनों रोटियां बनकर तैयार हो गई। तो अब जो आलू की हमने स्टफिंग तैयार की थी उसको हम पूरी रोटी पर बिल्कुल पतला पतला फैला लेंगे। ये आपके हाथों पे अगर आलू चिपक रहा हो तो थोड़ा सा आप ऑयल लगा लीजिएगा। और ये देखिए, पूरी रोटी पर अच्छे से आलू की पतली सी लेयर हमने फैला दी है। अब जो दूसरी रोटी हमने तैयार की थी उसको लेंगे और पहली वाली रोटी के ऊपर रख देंगे। तो थोड़ा सा खींचते हुए आप इसे रखिएगा, जिससे जो आलू की स्टफिंग है वो बिल्कुल अंदर चली जाए। और उंगलियों से चारों साइड किनारों को हम दबा देंगे, जिससे स्टफिंग बाहर ना निकले। और अब हल्का सा बेलन इस पे चला देंगे, जिससे आलू की जो स्टफिंग है सब तरफ बराबर फैल जाए। तो ये देखिए, अच्छे से इसे हमने बेल लिया है। और अब आधा आधा इंच के इसकी पतली पतली सी स्ट्रिप काटेंगे। ये देखिए, इस तरह से बहुत आसानी से कट जाएगी, आपको बिल्कुल भी इन्हें काटने में परेशानी नहीं होगी। और आप चाहें तो पिज्ज़ा कटर से भी इसे काट सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से काट लिया हमने। और ये साइड के जो है इनको निकाल देंगे, क्योंकि इसमें आलू की स्टफिंग नहीं है, सिर्फ आटा है। ये देखिए, इस तरह से हमने निकाल दिया। और अब दूसरी साइड से भी इसको आधा आधा इंचेस पे हम काट लेंगे। तो पूरी रोटी को इस तरह से हम चौकोर शेप में काट लेते हैं। और अब एक पीस को हम उठाएंगे और नाश्ता बनाएंगे। तो ये देखिए, कोनों को आपस में जोड़ देंगे और पलट कर वापस से कोनों को हम जोड़ेंगे। ये देखिए, इस तरह से। तो ये एक नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया। ये देखिए, तो एक बार हम आपको और बताते हैं। एक पीस को लेंगे और ये देखिए, तो ये कोने हैं, इनको आपस में जोड़ देंगे। वापस से इसे उल्टा करेंगे और दूसरे कोनों को भी फिर से जोड़ देंगे। तो ये देखिए, एक नाश्ता बनकर और तैयार हो गया। तो बस इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर हम तैयार कर लेंगे। बहुत आसान है बनाना, जब एक दो आप बनाएंगे तो बहुत आसानी से आपसे ये बन जाएंगे। तो चलिए अब इनको कर लेते हैं फ्राई। तो तेल गरम होने के लिए हमने रख दिया था।
पहले तेल को तेज़ गरम कर लीजिएगा, उसके बाद जब तेल मीडियम गरम हो तब इनको आप डालिएगा और उसके बाद गैस की फ्लेम लो से मीडियम के बीच में रखते हुए इन्हें फ्राई करिएगा, जब तक कि इन पर हल्का सा गोल्डन कलर ना आ जाए। तो ये देखिए, लो फ्लेम पर ही इन्हें हमने चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लिया है और इन पर बहुत बढ़िया सा कलर आ चुका है। तो बस इनको हम निकाल लेंगे क्योंकि ये गेहूं के आटे से बने हैं। जब ये ठंडे होंगे तो इनका कलर थोड़ा सा और डार्क हो जाएगा, तो इससे ज़्यादा इन्हें हम फ्राई नहीं करेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और इनकी आवाज़ भी सुनिए, बहुत ही ज़्यादा ये कुरकुरे बने हैं। तो बाकी का नाश्ता भी बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा चटपटा सा snacks बनकर तैयार हो गया। जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसे एयर टाइट डब्बे में बंद करके एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं। तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बने हैं। आप इसे छोटी मोटी भूख या फिर चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और वैसे भी होली आ रही है, होली पर आप इस मज़ेदार से snacks को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये चटपटे मज़ेदार गेहूं के आटे और आलू से बने snacks की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.